आज हम बहुत ही खस्ता shakkarpare बनाएँगे जो बिल्कुल मुँह में जाते से ही घुल जाएँगे और इसका जो स्वाद है आपको बिल्कुल मार्केट के बिस्किट की तरह ही लगेगा। आप इसे ज़रूर से ट्राई कीजिए। तो इसे तोड़ के देख लेते हैं। आप देख सकते हैं कितने खस्ता बने हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पर एक कप में चीनी नाप लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक कप भरकर चीनी ली है। इस चीनी को हम डाल देते हैं मिक्सी जार में। और अब हम जार का ढक्कन लगा के इसे अच्छे से पीस लेते हैं। तो पहले आप यहाँ पर चीनी को नाप लीजिए, फिर ही आप इसका पाउडर बनाइए। तो अगर आपके पास कप नहीं है तो इसके मेज़रमेंट के लिए आप कट, कोई कटोरी या कोई प्लेट भी ले सकते हैं। तो इस पीसी हुई चीनी को हम निकाल देते हैं किसी मिक्सिंग बाउल में। और अब हम इसमें डाल देते हैं आधा कप देसी घी। तो घी डालने से shakkarpare बहुत ही खस्ता बनते हैं, लेकिन अगर आप चाहें तो तेल में भी बना सकते हैं। और इसी के साथ मैं यहाँ पर डाल रही हूँ आधा कप दूध। तो दूध हमें यहाँ पर ना ही गर्म लेना है और ना ही बहुत ज़्यादा ठंडा, नॉर्मल दूध का यूज़ करना है। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो इस तरह से चलाते हुए मिक्स करेंगे ताकि अच्छे से फिट भी जाए और सभी चीज़ें आपस में बहुत अच्छे से मिल जाएँ। तो जब इस तरह से हम एक घोल बना के shakkarpare बनाते हैं तो shakkarpare बहुत ही खस्ता बनते हैं। तो ये देखिए बिल्कुल इसका जो टेक्सचर है क्रीमी सा हो चुका है। तो अब हम इसमें डाल देंगे मैदा। तो अभी मैं यहाँ पर दो कप मैदा डाल रही हूँ, लेकिन इसमें टोटल तीन कप मैदे का यूज़ होगा। तो दो कप दो कप मैदा डाल के हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और फिर आवश्यकता अनुसार हम थोड़ा थोड़ा मैदा डाल के यहाँ पर इसका डो लगा लेंगे। वैसे जो इसका मेज़रमेंट है पूरा तीन कप यहाँ पर मैदा लगेगा, लेकिन पहले एक साथ पूरा नहीं डालें, जितनी आवश्यकता हो बाद में उतना आप डालते जाइए और यहाँ पर इसका अच्छा सा डो लगा लीजिए। तो देखिए यहाँ पर इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके मैं डो लगा लूँगी और आवश्यकता अनुसार मैं यहाँ पर मैदा ऐड करती जाऊँगी। तो पूरा यहाँ पर तीन कप मैदा लगा है मुझे। तो अगर आप यहाँ पर इतनी क्वांटिटी में नहीं बनाना चाहें तो आप यहाँ पर डेढ़ कप मैदा ले लीजिए और उस हिसाब से सारे चीज़ों का मेज़रमेंट कीजिए आप यहाँ पर। तो अब मैं इसे कवर कर देती हूँ और कवर करके 10 से 15 मिनट के लिए साइड में रख देंगे ताकि अच्छे से सेट हो जाए। तो 15 मिनट हो चुके हैं और अब हम क्या करेंगे, इस डो में से छोटी छोटी बॉल्स बना लेंगे। ये देखिए इस तरह से। तो बहुत ही छोटी बना रही हूँ मैं, जिस तरह से पूड़ी होती है उससे भी छोटी बॉल मैं यहाँ पर बना रही हूँ। तो वैसे तो आप चाहें तो यहाँ पर एक बड़ी बॉल बना के भी इसे शेप दे सकते हैं, लेकिन जब इस तरह से बनाते हैं तो बहुत ही खस्ता बनते हैं ये अंदर से। तो देखिए यहाँ पर मैंने कुछ बॉल्स बना के रेडी कर ली है, तो इसे कवर कर देते हैं और साइड में रख देंगे जब तक हम यहाँ पर तेल को गर्म कर लेते हैं। तो आप चाहें तो इस समय भी आप यहाँ पर घी का यूज़ कर सकते हैं, ये आपकी इच्छा के ऊपर है। तो तेल को हम यहाँ पर अच्छे से गर्म होने देते हैं, गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे और अब हम इन्हें शेप देंगे। तो हाथों से थोड़ा सा प्रेस कर कर इसे कुकीज़ कटर से काट लेते हैं। अगर आपके पास ऐसा कटर नहीं है तो आप कटोरी का यूज़ कर सकते हैं या फिर और भी किसी शेप में आप यहाँ पर इसे बनाना चाहें तो बना सकते हैं।
तो जब इस तरह से हम इसे बिना बेले बनाते हैं तो अंदर से इसमें बहुत सारी परतें निकलती है और बहुत ही खस्ता बनते हैं। तो देखिए, यहाँ पर मैंने इस तरह से इन्हें बना के तैयार कर लिया है। तो अब हम इन्हें फ्राई करेंगे। तेल हमें यहाँ पर बहुत ज़्यादा गर्म नहीं चाहिए, तेल को मीडियम में गर्म कीजिए और एक बार जितने आसानी से आ जाते हैं उतने हम इसमें डाल देते हैं। तो आप इनकी साइज़ भी देख सकते हैं, बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं है और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं रखना है। तो एक तरफ से जैसे ही होते हैं हम इनकी साइड चेंज करेंगे और दोनों तरफ से इन्हें अलट पलट करते हुए अच्छा सा फ्राई कर लेंगे। गैस का फ्लेम हमें बिल्कुल लो ही रखना है। अगर आप इन्हें हाई फ्लेम पे तलेंगे तो ये बहुत जल्दी से लाल हो जाएंगे और अंदर से खस्ता नहीं बन पाएंगे। तो इन्हें बनाना आसान भी है और हम इन्हें घर पर बना रहे हैं तो हमें पता है कि हमने इसमें क्या-क्या सामान यूज़ किया है, इसलिए ये हेल्थी भी है। तो आप इन्हें स्टोर कर कर कई दिनों तक रख भी सकते हैं, ख़राब नहीं होते हैं। तो अब आप देख सकते हैं इसमें अच्छा सा कलर आ चुका है। बस इससे ज़्यादा लाल कलर के हमें नहीं करना है, बस गोल्डन सा कलर आ जाए और हम इन्हें तेल में से बाहर निकाल लेंगे। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कितने खस्ता बने हैं और दिखने में भी कितने सुंदर लग रहे हैं। बच्चे भी इन्हें खाना ज़रूर पसंद करेंगे। तो आप इसे एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिए। तो देखिए यहाँ पर मैं सब इसी तरह से निकाल देती हूँ ताकि जितना भी इसमें तेल है वो अलग हो जाए। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, बहुत ही खस्ता shakkarpare बनकर बिल्कुल तैयार है। आप इसे ज़रूर से ट्राई कीजिए और रेसिपी पसंद आ रही है तो अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में ज़रूर से शेयर कीजिए। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही मेरे एफबी पेज को भी फॉलो कीजिए।